असलाम्यकूम वीवर्ज आज हम सिखेंगे How to record ZoomMeeting as a host याद रखेंगे ये ZoomMeeting just host इस मैतर से record कर सकता है एक participant नहीं कर सकता या organizer जिसको host select कर दे यानी host बना दे वो ही उसको ही ये feature show होगा recording का चलिए start करते हैं सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि हमारी recording store होके जाएगी कहा recording पर आते हैं और ये देखिए हमारे पास हमें उसने location शो करवा दिया कि इस location पर हमारी recording store होके जाएगी ये एक box check है इसको देख लेते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपकी जब meeting end हो तो उसकी location आप से पूछी जाए तो इसे check कर दें otherwise इसे uncheck कर दें इसके इलावा open का button भी location के साथ open का button दिखाई दे रहा है अगर आप को आपकी recording store होने के बाद location शो नहीं होती तो आप यहाँ से open करके अपनी location देख सकते हैं मैंने अपना zoom का account login किया हुआ है और सबसे पहले मैं एक meeting create कर लेती हूँ यहाँ से हम लोग participant को invite करने के लिए link copy कर लेते हैं wait करते हैं कि हमारा participant हमें join कर ले और दिखाते हैं किस तरह से हमें हमारी zoom meeting record होती है participant को add करते हैं permission देते हैं meeting में add होने की और उसके बाद हम recording start करते हैं जैसे ही हम recording start करेंगे हमारी हमें टॉप पे recording का option नजर आ रहा है जैसे ही हम meeting को end करेंगे leave करेंगे तो हमारी जो है meeting convert हो जाएगी convert होने के बाद recording convert meeting recording और उसके बाद वो हमें आर्टोमेटिक शो करवा देता है कि हमारी meeting कहां पर store हुई है हमारी recording कहां पर save हुई है उमीद करते हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी इसे like and share करना ना भूलिया और नीचे लगे bell icon के बटन को क्लिक कर दे ताके हमारी हर आने वाली वीडियो की notification आप तक पहुंचते रहें